नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में। देखिए स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज के छात्र हैं तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए। देखिए ये हमारा S S daily quiz channel है, इसमें डेली क्विज होती है बिल्कुल फ्री में, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ये हमारा इंस्टाग्राम का पेज है, इसको जरूर फॉलो कर लीजिएगा। Study for civil dot services करके अगर आप इंस्टाग्राम में सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई है। इसमें आप स्टोरी सेक्शन जरूर देखते रहा करिए, प्लस इसमें हाईलाइट्स आते रहते हैं और प्लस पोस्ट आती रहती है, इनको जरूर फॉलो करते रहिए।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है स्टडी फॉर exams में। दोस्तों, यह one line current affair series का यह पांचवा वीडियो है। तो आइए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। लोग, सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के चेयरमैन किसे बनाया गया है? तो यह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के चेयरमैन बनाया गया है और यह सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के चेयरमैन बनने वाले दूसरे प्रधानमंत्री हैं। इससे पहले जो है मोरारजी देसाई भी बने थे सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के चेयरमैन। और यह पद रिक्त क्यों था? क्योंकि गुजरात के पूर्व मुख्यमंत्री केशु भाई पटेल का निधन हो गया था, जिस कारण यह पद रिक्त हो गया था और उसी उन्हीं के स्थान पे जो है नरेंद्र मोदी मोदी जी को सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के चेयरमैन बनाया गया है। और यह जो मंदिर है यह गुजरात में स्थित है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग, हाल ही में चींटी की नई प्रजाति उकेरिया जोशी किस राज्य में खोजी गई है? तो यह प्रजाति केरल में खोजी गई है चींटी की। और यह जो नामकरण है यह जीव वैज्ञानिक अमिताभ जोशी के नाम पर यह नाम रखा गया है। अमिताभ जोशी के नाम पर इस चींटी प्रजाति का जो है, चींटी की प्रजाति का नाम रखा गया है, जिसे केरल में खोजा गया है। आइए अगला प्रश्न लोग, किस पूर्व केंद्रीय मंत्री को कनाडा साहित्य गौरव नामक अंतर्राष्ट्रीय सम्मान सम्मानित किया गया है? तो यह पूर्व शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक को जो है कनाडा साहित्य गौरव सम्मान से जो है सम्मानित किया गया है। आइए अगला प्रश्न लोग, केंद्र सरकार ने आकाशवाणी संगीत सम्मेलन का नाम बदलकर किसके नाम पर कर दिया है? तो यह पंडित भीमसेन जोशी के नाम पर केंद्र सरकार ने आकाशवाणी संगीत सम्मेलन का नाम बदलकर इनके नाम पर कर दिया गया है, कर दिया है। और पंडित भीमसेन जोशी जो है यह शास्त्रीय गायक हैं और इन्हें जो 2008 में भारत रत्न प्रदान किया गया था।
2008 में भीमसेन जोशी को भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। आए तो अगला प्रश्न लोग, हाल ही में इक्यानवे I F F I में Indian personality of the year किसे घोषित किया गया है? तो यह विश्वजीत चटर्जी जी हैं, जिन्हें Indian personality of the year घोषित किया गया है। और यह जो है बंगाली फिल्म के अभिनेता और एक निर्देशक हैं। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग, संस्कृत मंत्रालय ने किसकी जयंती पर पराक्रम दिवस मनाने की घोषणा की है? तो संस्कृत मंत्रालय ने सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती पर पराक्रम दिवस मनाने की घोषणा की है और इनकी जयंती जो है वह 23 जनवरी को हर साल मनाई जाती है और 2021 में इनकी 125वीं जयंती मनाई गई है। सुभाष चंद्र बोस जी का जो जन्म हुआ वह 23 जनवरी वह अठारह सौ सत्तानवे में इनका जन्म हुआ था कटक में, जो बंगाल में स्थित है। और इनसे संबंधित एक और करंट अफेयर है, रॉस द्वीप का जो नाम बदलकर इन्हीं के नाम पर कर दिया गया है, सुभाष चंद्र बोस द्वीप। रॉस द्वीप का नाम बदलकर सुभाष चंद्र बोस द्वीप कर दिया गया है। और एक और अन्य नाम है जो करंट अफेयर संबंधित है, हैवलॉक द्वीप, उनका उसका जो नाम बदलकर वह स्वराज द्वीप कर दिया गया है, सुषमा स्वराज के नाम पर स्वराज द्वीप। दो द्वीप का आप नाम बदला गया है, जिसमें रॉस द्वीप है जिसका नाम सुभाष चंद्र बोस के नाम पर रखा गया है, दूसरा हैवलॉक द्वीप जिसका नाम स्वराज द्वीप रखा गया है, जो सुषमा स्वराज के नाम पर रखा गया है। आए थे अगला प्रश्न लोग, एक्स डेजर्ट नाइट वायुसेना युद्ध अभ्यास किन दो देशों के मध्य आयोजित हुआ है? तो यह युद्धाभ्यास भारत और फ्रांस के मध्य आयोजित हुआ है और यह युद्धाभ्यास राजस्थान में आयोजित हुआ है। राजस्थान के जोधपुर में जो है यह आयोजित हुआ है और इसमें भारत की तरफ जो है, भारत की तरफ से राफेल, सुखोई, मिराज आदि जो विमान इसमें शामिल हुए थे। आए थे अगला प्रश्न लोग, किस शहर की मेट्रो में देश की पहली अल्ट्रावायलेट किरणों से सैनिटाइजेशन सुविधा की शुरुआत हुई है? तो यह लखनऊ मेट्रो में सर्वप्रथम अल्ट्रावायलेट किरणों से सैनिटाइजन सैनिटाइजेशन किया गया है। आए थे अगला प्रश्न लोग, हाल ही में भारत की तीनों सेनाओं का संयुक्त युद्धाभ्यास एम्फेक्स 21 का आयोजन कहाँ किया गया? तो यह जो आयोजन अंडमान निकोबार द्वीप समूह में एम्फेक्स 21 का आयोजन किया गया, जिसमें भारत की तीनों सेनाओं ने जो है भाग लिया था। गणतंत्र दिवस 2021 में प्रस्तुत झांकियों में प्रथम स्थान पर किस देश, किस राज्य का था? प्रथम स्थान किस राज्य को प्राप्त हुआ है? तो यह उत्तर प्रदेश को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है गणतंत्र दिवस 2021 में प्रस्तुत झांकियों में। और यह जो है झांकी जो बनी थी वह राम मंदिर मॉडल की झांकी बनी थी और उसी कारण जो है उसे प्रथम स्थान दिया गया था। आइए अगला प्रश्न लोग। भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक 2020 में भारत का स्थान है तो इसमें जो भारत का स्थान प्राप्त हुआ है वह छियासीवां स्थान प्राप्त हुआ है। और यह जो सूचकांक है यह ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने जारी की है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी। और इसमें जो है कुल 180 देशों की रैंकिंग जारी की गई है, जिसमें प्रथम स्थान पर न्यूजीलैंड और डेनमार्क जो है संयुक्त रूप से हैं। न्यूजीलैंड और डेनमार्क संयुक्त रूप से हैं और भारत का जो स्थान प्राप्त हुआ है वह छियासीवां स्थान प्राप्त हुआ है। और 2020 में जो है इससे पहले भारत के जो रैंकिंग 2019 में जो भारत की रैंकिंग थी वह 80 थी, अर्थात छः पायदान भारत को नुकसान हुआ है। तो भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक जो है यह ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने जारी की है। कुल 180 देशों की रैंकिंग जारी की है। प्रथम स्थान पर न्यूजीलैंड और डेनमार्क जो संयुक्त रूप से हैं और इसमें जो भारत की रैंकिंग है वह छियासीवीं भारत की रैंकिंग है 2020 में। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। नीति आयोग द्वारा जारी राष्ट्रीय नवाचार सूचकांक 2020 में बड़े राज्यों की श्रेणी में प्रथम स्थान पर कौन है? तो प्रथम स्थान जो है वह कर्नाटक को मिला है राष्ट्रीय नवाचार सूचकांक 2020 में, जिसे नीति आयोग ने जारी किया है। और वहीं पे दूसरा स्थान जो है वह महाराष्ट्र को मिला है, तीसरा स्थान तमिलनाडु को मिला है। आइए अगला प्रश्न लोग। देश का पहला कोरोना वायरस का टीका किसे लगाया गया? तो यह एम्स के सफाई कर्मी मनीष कुमार जी, इन्हें जो देश का पहला कोरोना वायरस का टीका लगाया गया। आए अगला प्रश्न लोग। वर्तमान में भारत के तीन दशमलव पाँच किलोमीटर लंबाई की सबसे बड़ी मालगाड़ी कौन सी है? तो यह वासुकी नामक मालगाड़ी ट्रेन है, जिसकी लंबाई तीन दशमलव पाँच है और जो भारत की सबसे लंबी मालगाड़ी है। तो यह मालगाड़ी के बारे में बात हो रही है। आइए अगला प्रश्न लोग। वर्ष 2020 के लिए ऑक्सफोर्ड ने किस हिंदी शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर चुना है? तो यह आत्मनिर्भरता शब्द को 2020 के लिए ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने जो है वर्ड ऑफ द ईयर चुना है। और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी जो है यह इंग्लैंड में स्थित है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। भारत की सबसे कम उम्र की महिला पायलट कौन बनी है? तो यह आयशा अजीज जी बनी है, भारत की सबसे कम उम्र की महिला पायलट, जो जम्मू कश्मीर की है। जम्मू कश्मीर की है आयशा अजीज। आते हैं अगला प्रश्न लोग। लोकतंत्र सूचकांक 2020 में भारत का स्थान है, तो इसमें जो है भारत का स्थान तिरपनवा स्थान प्राप्त हुआ है। लोकतंत्र सूचकांक 2020 जो है ये द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट ने जो है जारी किया है और इसमें कुल एक देशों की रैंकिंग जारी की गई है, जिसमें प्रथम स्थान नॉर्वे को प्राप्त हुआ है और भारत को जो स्थान प्राप्त हुआ है वह तिरपनवां स्थान प्राप्त हुआ है। तो इस प्रकार किसी भी सूचकांक को सबसे पहले आप लोग ये देखिए करिए कि किसने जारी किया है। तो जारीकर्ता जो द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट है, इसमें कुल देश कितने हैं तो एक सौ सड़सठ देश को लिया गया है। पहले स्थान पर नॉर्वे और भारत का जो स्थान प्राप्त हुआ है वह तिरपनवां स्थान प्राप्त हुआ है। आइए अगला प्रश्न लोग, राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो यह एस एन सुब्रमण्यम जी को नियुक्त किया गया है राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद का अध्यक्ष, और इनका जो कार्यकाल होगा वह तीन साल का कार्यकाल होगा। आइए अगला प्रश्न लोग, इक्यानवे international film festival of India में गोल्डन पीकॉक अवार्ड किस फिल्म ने जीता है? तो यह पुरस्कार इनटू द डार्कनेस फिल्म ने जीता है इक्यानवे international film festival of India में, और यह फेस्टिवल जो है वह गोया गोवा में आयोजित हुआ था, गोवा में आयोजित हुआ था। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग, ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2021 में भारत का स्थान है, तो इसमें भारत का जो स्थान है वह सातवां स्थान प्राप्त हुआ है। और यह इंडेक्स अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण थिंक टैंक जर्मन वॉच ने जारी किया है, जर्मन वॉच ने जारी किया है, और यह इसका सोलहवां संस्करण है, सोलहवां संस्करण है। इसमें प्रथम स्थान जो मिला है वह जिम मोजाम्बिक को, दूसरा स्थान जो है वह जिम्बाब्वे का, और तीसरा स्थान जो है वह बहामा को प्राप्त हुआ है। और इस इंडेक्स में भारत का जो स्थान है वह सातवां है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग, हाल ही में किस राज्य ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के तहत पंख अभियान की शुरुआत की है? तो यह मध्य प्रदेश सरकार ने पंख अभियान की शुरुआत की है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के तहत। और वर्तमान में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी हैं। आए थे अगला प्रश्न लोग, हाल ही में व्यक्तिगत श्रेणी में सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021 किसे प्रदान किया गया है? तो यह पुरस्कार जो है दो श्रेणियों में दिया जाता है, एक व्यक्तिगत और दूसरा जो है संस्थागत। व्यक्तिगत पुरस्कार जो है राजेंद्र कुमार भंडारी जी को प्रदान किया गया है, और संस्थागत जो पुरस्कार है वह sustainable environment and ecological development society को प्रदान किया गया है। व्यक्तिगत पुरस्कार राजेंद्र कुमार भंडारी जी को और संस्थागत पुरस्कार sustainable environment and ecological development society को प्रदान किया गया है। आइए तो अगला प्रश्न लोग, हाल ही में किसे महावीर चक्र प्रदान करने की घोषणा की गई है? तो बी संतोष बाबू जी को महावीर चक्र प्रदान करने की घोषणा की गई है। अभी कुछ मंथ पहले भारत और चीन के मध्य जो है गलवान घाटी में झड़प हुई थी और उसी में जो है बी संतोष बाबू जो है शहीद हो जाते हैं और इसी के लिए जो है इन्हें महावीर चक्र प्रदान करने की घोषणा की गई है। और महावीर चक्र जो है यह युद्ध काल में दिया जाने वाला दूसरा सर्वोच्च पुरस्कार है और सर्वोच्च जो पुरस्कार होता है वह परमवीर चक्र होता है।
परमवीर चक्र होता है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। काजा कलास किस देश की महिला पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है? तो यह एस्टोनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है काजा कलास। और एस्टोनिया की जो राजधानी है वह तालिन है। एस्टोनिया की राजधानी तालिन है और वहाँ की जो करेंसी है वह यूरो है। अगला प्रश्न देखते हैं, किस राज्य ने जेल पर्यटन पहल शुरू की है? तो यह महाराष्ट्र सरकार ने जो है जेल पर्यटन पहल शुरू की है और यह पहल जो है पुणे की यरवदा जेल से शुरू हुई है। और यरवदा जेल में जो है महात्मा गांधी, तिलक आदि जो है बंदी थे। और वर्तमान में महाराष्ट्र के जो मुख्यमंत्री हैं वह उद्धव ठाकरे हैं और वहाँ के जो राज्यपाल हैं वह भगत सिंह कोश्यारी हैं। इस वीडियो की जो पीडीएफ है मैं अपने Telegram group study for exam में शेयर करूंगा, आप लोग वहां से लेकर इसका रिवीजन कर लीजिएगा। वीडियो को पूरा देखने धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।